संवाददाता अनुज हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जी अनुज, बताइए क्या अपडेट आपके पास मिल रहा है? सात बजकर छब्बीस में तकरीबन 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 हम कहते हैं कि आधा घंटा होने वाला है वोटर्स के वोटिंग लाइंस खुली होने पर, तो किस तरह से देख सकते हैं, क्या लोग निकल कर आ रहे हैं भारी संख्या में?
आधा घंटा हो गया Polling का।
जी अनुज।
देखिए, निश्चित तौर पर भारी संख्या में लोग अपने घरों से निकल रहे हैं और अशोक ने मुझसे एक सवाल एक घंटे पहले पूछा था महिलाओं की भागीदारी के बारे में, और उसका मैं जवाब अब एक घंटे के बाद दूँगा।
हम्म।
इस Polling बूथ के अंदर सबसे पहला जो वोटर है वो महिला ही थी, अट्ठावन साल की उम्र है और पैर में तकलीफ थी, छड़ी के माध्यम से वो आई थी और अपना उन्होंने वोट यहाँ पर कास्ट किया और उसके बाद यहाँ पर लगातार वो सिलसिला जारी है अशोक।
वाह, बहुत बड़े, बहुत खूब। हम्म।
और मैं अपने कैमरामैन से एक बार फिर से थोड़ा तस्वीर आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर जो मतदाता हैं वो सामने खड़े हुए हैं और अपना मतदान करने के लिए आ रहे हैं।
जी।
चार हज़ार जो वोटर वोट हैं इस मतदान केंद्र पर, चार बूथ यहाँ पर बनाए गए हैं और जिस तरीके से बार बार अपील यही की गई थी कि पहले मतदान और फिर जलपान, कुछ लोग उसको निभा भी रहे हैं, लेकिन अभी शुरुआती दौर है तो निश्चित तौर पर जैसे दिन और आगे बढ़ेगा यहाँ पर हम लंबी लंबी कतारें भी देखने को मिलेंगी, ऐसी आशा हम अशोक ज़रूर करते हैं। लेकिन हाँ, निश्चित तौर पर निर्भीक होकर निष्पक्ष चुनाव और शांतिपूर्ण चुनाव अभी तक जो है पूरे इस पहले चरण में चल रहा है। और किसी भी तरह की अगर मैं भागलपुर की बात करूं, नक्सली इलाके की बात करूं, तो अभी तक किसी भी तरह की कोई अप्रिय खबर अभी तक नहीं मिली है। तो कहीं ना कहीं चुनाव आयोग अपनी कामयाबी में जो है वो दिखाई देता है कि वो कामयाब हो रहा है, जिस तरीके से यहाँ पर इंतजाम किए गए हैं। अशोक,
अनुज, आ, हमें अजय विक्रम ने बताया था कि <clears throat> शाम से मौसम भी बहुत अनुकूल है, अच्छी ठंडी हवाएँ चल रही थी, जाहिर तौर पर अब सूरज निकला है, लेकिन वेदर जो है किस हिसाब से आज का लग रहा है, क्योंकि कई बार वोटर्स को बहुत चुभने वाली धूप का भी सामना करना पड़ता है वोट डालने में।
देखिए, निश्चित तौर पर क्योंकि अब मौसम में बदलाव हो रहा है, सर्दी आने का समय शुरू हो चुका है और अब सुबह के समय अगर हम देखें तो 10-11 बजे तक जो है तेज़ धूप नहीं रहती है, बहुत ज़्यादा तपिश नहीं रहती है। अभी तो फ़िलहाल तो हम Bihar की बात करें, धूप से ज़्यादा तो चुनावी तपिश यहाँ पर है और लोगों को वही जो है इस तरीके से झकझोर रही है कि किस तरीके से इस तपिश में वो भी अपना हिस्सा ले सकते हैं और इस तपिश को और कितनी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो मौसम बहुत सुहाना है, मौसम साथ देगा सिर्फ ना मतदाताओं को बल्कि उन कर्मचारियों को भी जो कल रात से यहाँ पर डेरा डाले हुए हैं। कुछ ऐसे मतदान केंद्र हैं ग्रामीण इलाकों में जिनको 24 घंटे पहले ही वहाँ पर भेज दिया गया, तो, तो निश्चित तौर पर जो मतदान कर्मी हैं और जो मतदाता हैं उनका Bihar के इस चुनाव में मौसम भरपूर साथ दे रहा है। अशोक,
हम्म। आ, हम लखीसराय चलते हैं, हमारे संवाददाता राजेश राय से बहुत देर से बात नहीं हुई है। राजेश राय लखीसराय में मौजूद हैं, राजेश के पास चलते हैं। राजेश, लखीसराय में वोटिंग को लेकर किस तरह का अभी तक का आप नज़ारे वहां देख पा रहे हैं, किस तादाद में वोटर निकला है वोट करने के लिए, कैसे देखेंगे इसको?
देखिए अशोक, तादाद तो बहुत बड़ी है और सात बजने से पहले ही अगर बात करें तो लगभग पौने सात बजे के आसपास जिस गेट पर हम खड़े हैं यहाँ पर भारी भीड़ उमड़ गई थी और सात बज ज्यों ही घड़ी की सुई सात बजे पहुंची तमाम लोगों को गेट के अंदर दाखिल किया गया और भारी भीड़ जो है वो अंदर जो है उमड़ पड़ी है।
हम्म।
हालांकि एक ईवीएम मशीन में थोड़ी सी गड़बड़ी आने की वजह से थोड़ा मतदान का जो रफ्तार है वो थोड़ी सी घट जरूर गई है, लेकिन एक दो मतदान केंद्र यहाँ पर हैं, बगल वाले मतदान केंद्र पर बड़ी तादाद में लोग मतदान कर रहे हैं। बहुत सारे जो पहली बार जिन्होंने मतदान किया है अशोक, उनका उत्साह जो है वो चरम पर देखने लायक है। जो 18 साल की दहलीज जिन्होंने लांघी है और उन्होंने मतदान किया है, उनका उत्साह बहुत चरम पर था। और महिलाओं ने खास करके जो पिछड़ा हुआ इलाका है, पिछड़ा हुआ ज़िला माना जाता है लखीसराय, और वहाँ पर जो महिलाओं ने जिस तरीके से रिएक्शंस दिए, हमने जब उनसे बात करी तो उन्होंने कहा कि चूंकि शिक्षा के क्षेत्र में बहुत जागरूकता आई है, लड़कियां जो हैं वो स्कूल जाने लगी हैं, इसकी वजह से महिलाएं घरों से बाहर निकलकर वोटिंग कर रही हैं।
हम्म।
तो एक ये बड़ी बात कही जा सकती है Bihar के संदर्भ में। चुनाव आयोग की जो तैयारियां हैं उसको लेकर काफ़ी लोगों में संतोष देखा जा रहा है। पर्चियां घर-घर तक पहुंच गई हैं, मतदान केंद्रों पर पूरी चाक चौबंद व्यवस्था है, सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं, लेकिन मतदाता जो है वो मतदान के लिए अपने घरों से आ रहे हैं। ईवीएम में थोड़ी गड़बड़ी की वजह से मतदान जो है वो थोड़ा सा रुका हुआ है।
हाँ, लेकिन राजेश, आपने सुरक्षा की बात करी और जाहिर तौर पर हम पत्रकार भी अपना काम करते हैं, चुनाव के समय में सुरक्षाकर्मी भी अपना काम करते हैं।
अशोक।
आप आपसे कुछ देर पहले मैं देख रहा था कि आप इस गेट के पीछे की तरफ खड़े थे, अंदर खड़े थे मतदान बूथ से, वहां से रिपोर्टिंग कर रहे थे, लेकिन शायद सुरक्षा के कारणों का हवाला देते हुए और शायद जो है जो जो चुनाव के जो इंतजाम है उसको देखते हुए शायद ये डिसाइड किया गया कि भाई आपको भी थोड़ा सा दूर रहना है मतदान केंद्र से, इस तरह की व्यवस्था कुछ की गई है क्या?
हाँ बिल्कुल, हम मतदान केंद्र के मतलब गेट के भीतर थे और हम मतदाताओं से बात करने में भी सक्षम देख रहे थे, लेकिन एक अधिकारी जो है वो आए और उन्होंने कहा कि नहीं, मतदान केंद्र से बाहर आपको निकलना पड़ेगा और मतदान केंद्र के अंदर जो है वो दाखिला नहीं मिलेगा। चूँकि हम भी भारत के एक नागरिक हैं और निश्चित रूप से जो सुरक्षा व्यवस्था है और जो सहयोग करना चाहिए मतदान में और सुरक्षा में, तो हमने सहयोग करते हुए उनके आदेश की अवहेलना नहीं की और गेट के बाहर आ गए और यहाँ पर आकर हम जो है अपना काम कर रहे हैं।
हम्म।
लेकिन जो मतदान जी अशोक,
बिल्कुल बिल्कुल जाहिर तौर पर राजेश, जो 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 नियम कानून है उनका तो पालन हर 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 तरह से होना चाहिए और आप भी बेहतर है कि वहां पर जिस तरह से रिपोर्टिंग वहां कर रहे हैं, आप भी अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं, जो सुरक्षाकर्मी थे वो भी अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं, उनका काम है कि चुनाव को सुचारू रूप से चलाना। लेकिन आपसे एक बात, आज के चुनाव को लेकर संदर्भ में अगर आज जो उनचास सीटें हैं राजेश, अगर उस पर बात करूं मैं, उनचास सीटों में पिछला जो विधानसभा चुनाव हुआ था जेडीयू और बीजेपी मिलकर लड़े थे, लेकिन फिर भी आज जो पहला दौर है उसमें उनतीस सीटें जेडीयू की झोली में गई थी। बहुत कुछ स्टेक पे है आज पहले दौर में कह सकते हैं कि जेडीयू आरजेडी का पहले दौर में अगर उन्होंने अच्छी बढ़त नहीं बनाई तो बहुत मुश्किलात हो सकती हैं। कह सकते हैं इस चुनाव को उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कम से कम।
निश्चित रूप से सत्ताधारी पार्टी जो जनता दल यूनाइटेड है उसके लिए कहीं ना कहीं करोड़ मरो की स्थिति है, क्योंकि जिस तरीके से एनडीए ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जो आक्रामक प्रचार की शैली जो है वो अपनाई है, उसको लेकर कहीं ना कहीं सत्ताधारी पार्टी के लिए एक बड़ा सवाल जो खड़ा होता है कि 43 सीटों में जो 29 सीटों पर वो काबिज हैं, उन सीटों को बचाना। हम जहां खड़े हैं अशोक, ये हालांकि भारतीय जनता पार्टी का गढ़ रहा है और ये जो मूल सीट है यहाँ पर अभी बीजेपी के विधायक हैं, जो बगल की सीट है सूरजगढ़ा, वहां से भी बीजेपी के विधायक हैं। दो विधानसभा क्षेत्र हैं लखीसराय में, लेकिन जो पड़ोस का जिला है शेखपुरा, वहां पर बरबीघा और शेखपुरा दो विधानसभा क्षेत्र हैं, दोनों पर जेडीयू का कब्जा है। मुंगेर की अगर बात करें, मुंगेर प्रमंडल मुख्यालय की बात करें तो वहां पर भी जेडीयू का कब्जा है। जमालपुर विधानसभा की बात करें तो वहां भी जेडीयू का कब्जा है और तारापुर विधानसभा क्षेत्र जो है वहां पर जेडीयू का कब्जा है। तो कुल मिलाकर देखें तो मुंगेर, शेखपुरा और लखीसराय में दो जिलों में उनका कब्जा है। जमुई की बात करें, पड़ोस का जिला है जहां से चिराग पासवान सांसद है, वहां भी जेडीयू के बड़ी तादाद में विधायक हैं।
जी।
और बगल का जो जिला है बेगूसराय, वहां पर भी साहेबपुर कमाल और चेरिया बरियारपुर पर जेडीयू का कब्जा है, मटिहानी पर जेडीयू का कब्जा है।
जी।
तो कुल मिलाकर देखें तो मुंगेर प्रमंडल पर जेडीयू का कब्जा है और भारतीय जनता पार्टी उस कब्जे पर सेंध लगाने की पूरी तैयारी कर रही है।
हम्म।
सत्ताधारी पार्टी जो है उसने आरजेडी को कई सीटें दे दी हैं और आरजेडी, जेडीयू और महागठबंधन दोनों मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं।
जी।
और जो भौगोलिक परिस्थिति है, मैं थोड़ा वो बताना चाहूँगा अशोक आपको कि यह जो इलाका है यह कभी बेगूसराय संसदीय क्षेत्र में हुआ करता था, लेकिन जो परिसीमन हुआ 2010 में उसमें यह मुंगेर संसदीय क्षेत्र में आ गया। तमाम जो शेखपुरा है, शेखपुरा जमुई संसदीय क्षेत्र में आता है और लखीसराय, सूरजगढ़ा, ये तमाम जो हैं ये मुंगेर संसदीय क्षेत्र में आ गए हैं।
जी।
तो इसकी जो भौगोलिक पृष्ठभूमि है वो भी बदली है, अतीत भी बदला है और वर्तमान में सेंध लगाने के लिए तमाम पार्टियां जो हैं वो आतुर दिखाई दे रही हैं।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं जो राज्य की सत्ताधारी पार्टी है उनके लिए अपने सीटों को बचाना बहुत बड़ी चुनौती होगी।
जी।
तो एनडीए के लिए इस गठबंधन में सेंध लगाना उनके लिए भी बहुत आसान नहीं दिखता, उनके लिए भी कहीं ना कहीं यह जो काम है वो बहुत आसान नहीं है, लेकिन उन्होंने अपनी मेहनत और परिश्रम से इसको आगे बढ़ाने की कोशिश जरूर की है।
बहुत जी। जाहिर तौर से पहली दौर है, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन राजेश आज अगर रिपोर्टर्स का दिन है तो रिपोर्टर्स का दिन तो है आज, लेकिन खास करके आज वोटर्स का भी दिन है।
काफी कांटे की टक्कर है।
तो मैं एक बार अनुज के पास चलता हूँ। रिपोर्टर्स की हम लगातार बात कर रहे हैं, लेकिन वोटर की बात थोड़ा सा वो भी होनी ज़रूरी है, क्योंकि अनुज के साथ वोटर खड़े हैं। अनुज, मतदाताओं से बात करिए, आपके पीछे तो महिलाएँ ही दिख रही हैं, पहला वोट भी वहाँ से महिलाओं ने डाला, तो लगता है आज महिलाओं की जो है तादाद वो खूब जमकर वो वोट बरसाने वाली है। बात करवाइए लोगों से।
अशोक, हमने अशोक हमने आपसे वायदा किया था कि हम आपसे बात कराएँगे मतदाताओं की, और हमारे पास इस समय जो वोटर्स हैं वो एक दूसरी पीढ़ी के हैं और एक नई पीढ़ी के हैं। ये बहन भाई हैं जो यहाँ पर वोट देने आए हैं सुबह के वक्त, और ये हस्बैंड वाइफ हैं यहाँ पर। इनकी पीढ़ी से पहले बात करते हैं जो बुजुर्ग पीढ़ी है। आप महिला हैं, बताइए इतना सुबह आप वोट देने आए, क्या चाहते हैं, मन में क्या है आपके? नई सरकार आप चाहते हैं, किस तरीके की सरकार चाहते हैं,
हाँ चाहते हैं नई सरकार रहे।
क्या मुद्दे हैं आपके मन में, क्या होना चाहिए आपके इलाके में?
अच्छाई।
हाँ, आप बताइए किस तरीके से आप देखते हैं आपके इलाके में क्या मुद्दा है, किस चीज़ को लेकर आप आज इतनी जल्दी वोट देने आए?
भय मुक्त प्रशासन चाहिए विद्या रोज़गार और सड़क सुविधा ये इसी के लिए हमने अच्छे सरकार का गठन करना चाह रहे हैं।
अच्छी सरकार के गठन के लिए यहाँ पर आए हैं। आप बताइए, आप युवा भी हैं और लड़की भी हैं, महिला हैं, क्या मन में क्या है इस बार आप इतने जल्दी वोट देने के लिए आए, किस तरीके से आप अपना Bihar चाहते हैं?
एक अच्छा Bihar चाहते हैं और एजुकेशन अच्छा होना चाहिए और रोज़गार की अच्छी व्यवस्था होनी चाहिए, बस यही उम्मीद है।
एजुकेशन और रोजगार होना चाहिए। युवाओं के लिए बड़ी कठिनाई देखने को मिलती है। इधर आप आइए, बताइए कि एजुकेशन के आपको लगता है कि वो पूरा सिस्टम है जो होना चाहिए, रोजगार के लिए आपको दूसरे राज्यों में जाना पड़ता है, अब आप कैसा Bihar चाहते हैं?
जी अब मैं तो विकसित Bihar चाहता हूँ, ठीक है। और बात यहाँ पे समस्याओं की है, जब से देश हमारा आज़ाद हुआ वही समस्याएँ हैं, देख लीजिए आप शुरू से।
जब से देश आज़ाद हुआ समस्याएं हैं। आप पहले वोटर हैं क्योंकि आपको तो टोपी मिली है, पहले वोटर आप बने हैं, कितना मन में जोश है, खरोश है
जी अनुज।
नहीं नहीं जोश तो है देखिए जोश तो है ही एक शिक्षित समझदार आदमी चुन के आए जो देश के विकास करे जातिवाद से हट के संप्रदायवाद से हट के देश के विकास के लिए काम करे।
और कैसी सरकार आप चाहते हैं? अशोक, आपने हमसे जितने सवाल आज सुबह छह बजे पूछे थे, मुझे लगता है उसका जवाब देने की जरूरत नहीं है।
जी।
मतदाताओं ने, वोटर्स ने जवाब दिया है, जाति का भी, धर्म का भी, और जिस तरीके से महिलाओं की भागीदारी की अगर हम बात करें।
जी। नहीं नहीं पर आप एक बार छुपा गए अनुज, आपने हमें पहले नहीं बताया था, एक बार छुपा गए, वो टोपी वाली कहानी आप छुपा गए।
अशोक,
क्या पहले वोटर को टोपी मिल रही है क्या? इस तरह की भी चीज है, क्योंकि उनके सज्जन जो आपके पीछे खड़े हैं टोपी, और आपने उनसे सवाल भी यही पूछा।
बिल्कुल निश्चित तौर पर इस बार जो पहले मतदान करने आएगा, सबसे पहला वोटर होगा, उसको चुनाव आयोग की तरफ से एक टोपी मिलेगी और जिस पे लिखा होगा वोट की ताकत। तो निश्चित तौर पर इन्हें काफी गर्व है आज अपने ऊपर कि ये
जी, वो टोपी, वो टोपी दिखाइए
जी।
पहले वोटर यहाँ पर बने हैं।
अनुज, वो टोपी दिखाइए, वो वोटर हम कैमरामैन को बोलिए और टोपी भी जरा दिखाएँ।
मैं अपने मैं अपने कैमरामैन से चाहूंगा, मैं अपने कैमरामैन से चाहूंगा कि इस टोपी को आपको जरूर दिखाएंगे जिस पर लिखा है बूथ का प्रथम मतदाता जिला भागलपुर।
वोट है ताकत।
वोट है ताकत, बूथ का प्रथम मतदाता जिला भागलपुर। तो इस तरह की टोपियां हर जगह मिल रही हैं, तो आपने ये बात हमें बताई नहीं थी। ज़ाहिर तौर पर ये टोपी लेने के लिए तो थोड़ा सा बहुत लोगों में उत्साह होगा कि पहली टोपी कौन लेता है।
तो अशोक, आपने देखी आज वोट की ताकत किस तरीके से अपने घरों से निकल कर आ रही है।
जी बिल्कुल अनुज।